Hi everyone, welcome to science and fun 9th 10th 11th। मैं हूं दीक्षा कौशल, आपके chemistry एजुकेटर। और बेटा हम डिस्कस कर रहे हैं some basics concepts of chemistry में बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट Mole कॉन्सेप्ट। तो लास्ट वीडियो में हमने मोल, उससे पहले हमने एटॉमिक मास, मॉलिक्यूलर मास, हर तरह का मास हमने डिस्कस कर लिया। ग्राम एटॉमिक मास क्या होता है, ग्राम मॉलिक्यूलर मास क्या होता है, एवरीथिंग इन डिटेल वो हमने कवर कर लिया। उसके बाद हमने देखा Mole कॉन्सेप्ट क्या होता है और एक मोल का मतलब क्या होता है और Mole कॉन्सेप्ट की एप्लीकेशंस क्या होती हैं। हमने इस चीज़ को बहुत डिटेल में डिस्कस किया, लेकिन बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो रह जाती हैं। उन्हीं प्रॉब्लम्स को आज हम डिस्कस करेंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। Mole कॉन्सेप्ट की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी उतना इजी आपको ये लगना शुरू हो जाएगा। तो आज हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे Mole कॉन्सेप्ट में और आपको मेरे साथ साथ उन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, ठीक है। और अपने आप को चेक करना है कि आपको कितना समझ आ रहा है या कितना नहीं समझ में आ रहा। और जो जो आपकी क्वेरीज रह जाती है बेटा उसको कमेंट सेक्शन में लिख दिया करो ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छे तरीके से उस चीज़ को रिपीट कर पाऊँ नेक्स्ट वीडियो में। ओके, सो बेटा अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं practice questions of Mole concept. तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन आता है how many moles of electrons, कितने moles of electrons will weigh one kilogram, ठीक है, कितने मोल्स ऑफ, ठीक है, how many moles, इसका मतलब हमें नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं। क्या निकालना है? नंबर ऑफ मोल्स। और number of moles and mass का क्या रिलेशन होता है? वी नो वन मोल में एक मोल का मास को हम क्या बोलते हैं? एक मोल के मास को हम बोलते हैं मोलर मास। क्या बोलते हैं? Molar mass. And this mass is fixed for one particular atom और एलिमेंट और कंपाउंड, ये फिक्स होता है, ठीक है। ओके, सो ये क्या होता है बेटा? फिक्स। तो अगर हम यहाँ पे फॉर्मूला की बात करते हैं तो हमने क्या देखा था? Number of moles equals to given mass, क्या था ये? Given mass divided by molar mass, ठीक है, डिवाइडेड बाय मोलर मास। तो जो गिवन मास होगा डिवीजन में हमने कर देना है molar mass, that is equals to number of moles जो आपके आएंगे। नाउ बेटा नंबर ऑफ मोल्स क्या आएंगे इसमें, लेट्स सी। यहाँ पे क्योंकि आपको सीधा से नहीं, कोई भी एलिमेंट नहीं गिवन, कोई भी कंपाउंड नहीं गिवन, इस वजह से बच्चों को दिक्कत आ जाती है कि इसका क्या आंसर आएगा। तो देखो given mass, how many moles of electrons will weigh one kilogram, मतलब आपको सैंपल में एक किलोग्राम इलेक्ट्रॉन दिए गए हैं, इसका मतलब गिवन मास इज वन किलोग्राम, ठीक है। इसका मतलब गिवन मास क्या है बेटा आपके पास?
Given mass equals to 1 kilogram. और हम इन दोनों चीजों को ग्राम्स में लिखते हैं तो आपके पास क्या आ जाएगा, 1000 ग्राम्स। ओके, ये क्या आ जाएगा बेटा आपके पास 1000 ग्राम्स आ जाएगा। Now second is what is molar mass. Molar mass क्या था, मोलर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा? यहाँ पे किस चीज की बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट इलेक्ट्रॉन, तो हम इलेक्ट्रॉन का मोलर मास देखेंगे, ठीक है। वहां पे हम एटम की बात करते थे। किसी भी यूनिट का इलेक्ट्रॉन, किसी भी यूनिट का मोलर मास, उसका क्या मतलब है कि यहाँ पे हम बताएंगे mass of 1 mole of electrons. किसका मास? एक मोल इलेक्ट्रॉन्स का। मोलर मास का क्या मतलब है? एक मोल का। तो ये मोलर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होगा? एक मोल इलेक्ट्रॉन्स का क्या मास है? एक मोल इलेक्ट्रॉन मतलब 6.022 into ten raised to power 23 electrons का मास, ठीक है, इतने इलेक्ट्रॉन्स का मास। सो नाउ बेटा हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे एक इलेक्ट्रॉन के मास से 6.022 into ten raised to power 23। अभी एक इलेक्ट्रॉन का मास क्या होगा? Mass of, mass of one electron equals to 9.1 into ten raised to power minus thirty one kilogram. सही है, this is the mass of one electron. तो हमारे पास mass of this many electrons कितना आ जाएगा? यहाँ पे किलोग्राम्स में है, हमने ग्राम्स में निकालना है, तो ये आ जाएगा 9.1 into ten raised to power minus twenty eight grams आ जाएगा। और इसी चीज को हमने यहाँ पे एंटर कर देना है, यहाँ पे आ जाएगा ten raised to power twenty eight और ये आ जाएगा ग्राम। पर मोल आप लिखोगे क्योंकि एक मोल की बात कर रहे हैं, एक मोल में ही मोलर मास होता है। सो आपके पास नंबर ऑफ मोल्स क्या आ जाएंगे? नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे बेटा आपके पास। Number of moles will be given mass, given mass क्या है आपके पास? This is 1000 divided by 6.022 into ten raised to power 23 into 9.1 into ten raised to power minus 28. और यहाँ पे जब आप इसको कैलकुलेट करोगे सो इसको राउंड ऑफ करके 6 ले लो, इसको 6 इंटू 9.1 कर दो, अराउंड इतना होगा। ऊपर टेन रेज टू पावर 3 आ जाएगा और ये ऊपर जाके माइनस ट्वेंटी थ्री और इधर प्लस ट्वेंटी एट, राइट। तो 28, 29, 30, 31, 31 माइनस 23, 31 माइनस 23 कितना आ जाएगा? 11 3, अ, ये गए 8 2 8 आ जाएगा, ठीक है, ओके। सो यहाँ पे ये भी हो गया, 23 में से गए, यहाँ पे रह गए 7 8, okay. This is ten raise to power 8 divided by 6 into 9.1।
इसके अराउंड आपकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। इसको अच्छे से और भी बढ़िया तरीके से कैलकुलेट करना है, कर लेना, ठीक है। दिस इज जस्ट, uh, कैलकुलेशंस। इसके बाद तो मेन आपको क्या पता होना चाहिए, यहाँ पे क्या फॉर्मूला लगाना और इसको सॉल्व कैसे करना, ठीक है। हमने गिवन मास दिया हुआ था, molar mass, mass of, uh, 6.022 into ten raised power twenty three electrons करके हमने मोलर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन निकाल लिया और उसको यहाँ पे, uh, पुट करके हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स आ जाएँगे, ठीक है। तो ये आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आईआईटी में भी आया हुआ है। Okay, so it's very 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 important question, बहुत ईजी है, आप देख ही पा रहे हो कितना ईजी क्वेश्चन है, लेकिन हम क्वेश्चन को देख के, अ, सोच नहीं पाते कि इसमें अब क्या करें। इसमें मोलर मास नहीं गिवन, इसमें इलेक्ट्रॉन गिवन है, कोई एलिमेंट नहीं गिवन, तो इसको कैसे सॉल्व करें, ठीक है। तो इसको ऐसे सॉल्व करना, okay. Now next question, question number 2, ये था हमारा पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन चलते हैं, कैलकुलेट नंबर ऑफ एटम्स। आपको नंबर ऑफ एटम्स निकालने हैं 60 ग्राम ऑफ हीलियम। तो बेटा यहाँ पे दो पार्टीशंस कर लेते हैं। सबसे पहले आपको निकालना है number of, uh, atoms in 60 gram of helium. 60 gram मतलब आपको given mass is, given mass is 16 grams, ठीक है। और यहाँ पे हीलियम की बात कर रहा है तो यहाँ पे मोलर मास क्या आ जाएगा बेटा, मोलर मास आ जाएगा आपका 4 ग्राम, ठीक है। अगर 1 एटम ऑफ हीलियम की बात करें दैट इज 4 ए एम यू, एक मोलर की बात करें, एक मोल ऑफ हीलियम का कितना होगा, दैट इज 4 ग्राम्स, ठीक है। ये आपको एटॉमिक मास, मोलर मास, इन सब में मैंने डिटेल में समझाया हुआ है। ओके, सो नाउ बेटा यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स क्या आ जाएँगी, number of moles equals to आपको क्या निकाल-, नंबर ऑफ एटम्स निकाले ना, पहले नंबर ऑफ मोल्स पे ही अटैक किया करो सबसे पहले, क्योंकि ये ब्रिज है, ठीक है, ये, अ, ये बिचौला है इन दोनों के बीच का। So number of moles equals to 16 divided by 4 that is 4, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, 4 मोल्स आ जाएँगे। आपको निकालना क्या है, नंबर ऑफ एटम्स। तो नंबर ऑफ एटम्स निकालने का क्या होता है, देखो यार यहाँ पे आप दो तरीके से कर सकते हो। आप ये भी बोल सकते हो कि यहाँ पे आप ऐसे बोल सकते हो कि 1 मोल में कितने एटम्स होंगे तो 4 मोल में कितने एटम्स होंगे, आप इस तरीके से कर सकते हो। या आप सीधा इसका फॉर्मूला लगा सकते हो कि number of moles, number of moles equals to number of atoms, number of atoms divided by N A, Avogadro's number. So number of atoms क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ एटम्स क्या आ जाएगा बेटा आपके पास, number of moles, number of moles कितने हैं, 4 multiply by N A. Okay, so this will be your answer. ये क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
ओके, तो ये तो था सिंपल सा बेटा। नाउ इसका सेकंड पार्ट आता है 16 यू ऑफ हीलियम। तो 16 यू ऑफ हीलियम बी पार्ट देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा इजी है ये। 16 U that is A M U, atomic mass unit, बहुत ही छोटा सा यूनिट है ये, 16 यू ऑफ हीलियम। यहाँ पे आपका सीधा यूनिटरी मेथड लग के आंसर निकल जाएगा, आपको इधर इतने मोल्स वगैरह में जाने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे देखो 16 यू, अगर आप एक हीलियम एटम की बात करो, 1 हीलियम एटम, उसका मास कितना होता है, दैट इज 4 यू, ठीक है, यहाँ 4 ए एम यू, राइट। एक हीलियम एटम का मास होता है 4 ए एम यू, इसका मतलब 4 U is the mass of 1 helium atom. अगर इसको उल्टा करके सिर्फ राइट टू लेफ्ट कर दिया जाए, अगर 4 यू एक हीलियम एटम का मास है तो 16 यू, या मैं सीधा यहाँ पे लिखूं, ज्यादा अगर आपको यूनिटरी मेथड में लेके जाऊं तो 1 यू किसका मास होगा, 1 बाय 4 हीलियम एटम का, ठीक है। और फिर 16 यू किसका मास होगा, 1 by 4 into 16 helium atom, that means cut के आ जाएगा 4 हीलियम एटम, ठीक है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अगर आपको 16 ग्राम दिया है आपको इस तरीके से सॉल्व करना है, 16 यू दिया है तो आपको इस तरीके से, मतलब अगर आपको ग्राम में दिया है नंबर ऑफ मोल्स निकाल के, अगर आपको एटॉमिक मास यूनिट में दिया है आपको सिंपल यूनिटरी मेथड लगा के इसको सॉल्व कर देना है, ठीक है। वेरी वेरी इजी। अक्सर हम इन दोनों चीजों में कंफ्यूज हो जाते हैं, आपको नहीं होना इन दो चीजों में कंफ्यूज। नेक्स्ट है बेटा third question, calculate number of oxygen atom in 126 AMU HNO3। चलो यहाँ पे हमें ऑक्सीजन एटम निकालने हैं और हमें AMU atomic mass unit दिया है HNO3 का, ठीक है। अगर हमें ये पता लग जाए कि यहाँ पे HNO3 के कितने एटम्स हैं, हाउ मेनी एटम्स, जैसे हमने वहां पे हीलियम का एएमयू में मास दिया हुआ था, हमने हीलियम के एटम्स निकाल लिए, उसी तरीके से यहाँ पे हम यहाँ पे HNO3 के एटम्स नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा मॉलिक्यूल्स, इसके हम मॉलिक्यूल्स निकाल लेंगे as this is a compound, ठीक है। इसके मॉलिक्यूल्स निकाल लोगे इसके मास से, ठीक है, पहले वो काम करते हैं। अगर हमें इसके मॉलिक्यूल पता लग जाए ना, फिर हम ऑक्सीजन के एटम तो इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वहां से शुरू करते हैं इस कहानी को। पहले तो देखो HNO3 का 1 HNO3 मॉलिक्यूल का एटॉमिक मास क्या होता है या मॉलिक्यूलर मास क्या होता है, दैट इज 1 प्लस 14 प्लस 16 इंटू 3, ठीक है। This comes six eighteen forty eight plus 14 plus 1, that is, uh, 8 9 13 4 5 6 63, ठीक है। तो ये आ जाता है 63 यू।
एक HNO3 का क्या आ जाएगा? 63 U, राइट। एक मॉलिक्यूल का मास आपके पास, सिर्फ एक मॉलिक्यूल की बात करिए, उसका मास आपके पास 63 यू आएगा। आप बोलोगे इसका मतलब 63 U is the mass of, ये किसका मास है? Is the mass of 1 HNO3 molecule, ठीक है। मतलब ये एक HNO3 मॉलिक्यूल का मास है sixteen U, sorry sixty three U. इसका मतलब 1 U will be the mass of 1 by 63 HNO3 molecule, unitary method. इसका मतलब इतना मास कितने मॉलिक्यूल्स का होगा? तो ये हम लिख देंगे 126 U will be the mass of 126 divided by 63 HNO3 molecule, ठीक है। ये आ जाएगा आपके पास 2 मॉलिक्यूल। तो यहाँ से हमें क्या पता लग जाएगा कि भाई ये बात कर रहा है 126 AMU AMU HNO3 की बात कर रहा है, इसका मतलब ये दो मॉलिक्यूल ऑफ HNO3 की बात कर रहा है, ठीक है। इसको आपको डीकोड करना है, ये बात किसकी कर रहा है? दो मॉलिक्यूल ऑफ HNO3 की बात कर रहा है। तो इसी बात को आगे बढ़ाते हुए हमने बोलना है कि यहाँ पे हमें पता है एक मॉलिक्यूल ऑफ HNO3 में हमें पूछा क्या गया है, यहाँ पे ऑक्सीजन एटम्स के बारे में पूछा गया ना, तो एक मॉलिक्यूल ऑफ HNO3 में तीन ऑक्सीजन एटम है, ठीक है, तीन ऑक्सीजन एटम्स हैं। तो दो मॉलिक्यूल में, दो मॉलिक्यूल ऑफ HNO3 में कितने होंगे? 3 into two oxygen atom, that means 6 oxygen atoms. कितने आ जाएँगे? 6 ऑक्सीजन एटम्स आ जाएँगे, ठीक है। ओके, पहले हमने क्या किया, पहले तो देखो ये चीज नहीं करनी, यहाँ पे पूछा ऑक्सीजन एटम के बारे में गया है और गिवन हमें इंफॉर्मेशन है HNO3 मॉलिक्यूल के बारे में। तो पहले प्रोवाइडेड इंफॉर्मेशन में से हम क्या ऐसा निकाल सकते हैं? प्रोवाइडेड इंफॉर्मेशन में से हम ये निकाल सकते हैं कि यहाँ पे मॉलिक्यूल्स कितने हैं HNO3 के। अगर एक हमें ये पता लग जाएगा कितने HNO3 के मॉलिक्यूल है, तो उसमें से हम ये भी पता लगा लेंगे कि ऑक्सीजन के कितने होंगे, क्योंकि एक मॉलिक्यूल HNO3 में तीन ऑक्सीजन एटम होते हैं, तो यहाँ पे दो निकल के आए तो दो में कितने होंगे? छह ऑक्सीजन एटम्स, ठीक है, ओके राइट। तो इसी तरीके से बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, fourth question. Calculate moles of oxygen atom in 126 AMU HNO3, ठीक है, मोल्स निकालने हैं अभी। देखो ये वाली चीज तो मैं दोबारा फिर से नहीं करूंगी, हमें पता है कि आपके पास 63 U is the mass of 1 HNO3 molecule, तो 1 U 1 U is the mass of 1 by 63 HNO3 molecule. Okay, then 126 U is the mass of 126 divided by 63 HNO3. That means you have two molecules of two molecules of HNO3, जैसे हमने लास्ट टाइम किया था। Okay, two molecules of HNO3. Calculate moles. अभी हमसे मोल्स पूछा गया है, ठीक है, मोल्स पूछे गए हैं। मोल्स आप कैसे निकालोगे? आपके पास ऑक्सीजन एटम के मोल्स निकालने हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको ऑक्सीजन एटम का नंबर पता होना चाहिए, उसको एवोगेड्रोज नंबर से डिवाइड कर देना, आ जाएगा मोल। ठीक है, तो यहाँ पे सेम वही चीज, टू मॉलिक्यूल में HNO3 में कितने ऑक्सीजन एटम होंगे? सिक्स ऑक्सीजन एटम। ठीक है, जैसे हमने लास्ट टाइम देखा था six oxygen atoms. Now number of moles किसके इक्वल आ जाएंगे? Number of moles of oxygen atom. आधा तो बच्चों की जिंदगी इसी में बर्बाद हो जाती है कि मैम ऑक्सीजन एटम के मोल्स निकाल रहे हो, HNO3 के लिख लिया करो। Number of moles of oxygen atom की बात कर रहा है, ऑक्सीजन के एटम के मोल्स पता करवाने हैं, तो हमारे पास नंबर ऑफ पार्टिकल्स भी ऑक्सीजन एटम के होने चाहिए, दैट इज सिक्स। ठीक है, कई बच्चे ज्यादा स्मार्ट बन के यहाँ पे टू लिख के आ जाएंगे डिवाइडेड बाय एवोगेड्रोज नंबर। नहीं यार, वो हमारा HNO3 का मोल होगा, हमें यहाँ पे मोल्स निकालने हैं ऑक्सीजन के, तो ये आएगा सिक्स और यहाँ पे आ जाएगा डिवाइडेड बाय एवोगेड्रोज नंबर। ठीक है, यहाँ इसको पूरा फुल फ्लेज आप ऐसे लिख सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, टोटली योर फिश, इतने हमारे पास क्या आ जाएंगे, मोल्स आ जाएंगे। ठीक है, these many moles of oxygen atom in 126 AMU of HNO3। ठीक है, ओके, इसी तरीके से और क्वेश्चन करते हैं। Calculate the number of oxygen atoms in three four point two gram of Al2SO4 three twice. Okay जी, ठीक है, नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम की बात कर रहा है। ठीक है, हमें 34.2 ग्राम गिवन है, इसका मतलब हमें गिवन मास गिवन है, गिवन मास इज 34.2 ग्राम्स। मोलर मास निकाल लोगे क्या इसका? मोलर मास निकाल लोगे? इसका मोलर मास निकाल लेना बेटा, आपके पास मोलर मास आ जाएगा 342 ग्राम्स। ठीक है, यहाँ इसको पर मोल लिख देते हैं। कई बच्चे बोलते हैं मैम आपने पर मोल नहीं लिखा था, ये क्या कर दिया आपने, चलो लिख देती हूँ यार। ठीक है, चलो नंबर ऑफ मोल्स बताओ यार, नंबर ऑफ मोल्स बता दो इसके, फटाफट से बता दो नंबर ऑफ मोल्स क्या आएंगे। गिवन मास दिस दिस आपके आ जाएगा 0.1 मोल। क्या आ जाएगा आपके पास? 0.1 मोल आ जाएगा। Okay, now next is calculate number of oxygen atoms. Oxygen atoms आपको बताने हैं इसमें कितने हैं। नंबर ऑफ मोल्स निकाल लिए, किसके निकाले? Of molecule of A L twice S O four thrice. आपके पास नंबर ऑफ मोल्स इसके आए हैं, आप क्या बोलोगे अभी? सेकेंड स्टेप पे जाओ, आप क्या बोलोगे? One molecule of A L two S O four thrice has कितने oxygen atoms? Four into three, four three twelve oxygen atoms, twelve oxygen atoms. इसका मतलब one mole of A L two S O four thrice will have twelve mole of oxygen atom. ठीक है, अगर एक मॉलिक्यूल में बारह ऑक्सीजन एटम है तो एक मोल में भी बारह मोल होंगे ऑक्सीजन एटम के। ठीक है, हमें यहाँ पे कितने मोल गिवन है? Point one mole of A L two S O four thrice will have twelve into point one mole of oxygen atoms. ठीक है, आ जाएगा ये। मल्टीप्लाई यूनिटरी मेथड लगा रही हूँ। इसका क्या मतलब है कि अगर मैंने पॉइंट वन मोल लिया है ए एल दिस कंपाउंड का, तो उसमें मेरे पास कितना मोल आ जाएगा? तो number of moles of oxygen atom इसमें कितने आए हैं? दैट इज वन पॉइंट टू मोल। ठीक है, एक मोल में बारह ऑक्सीजन एटम्स है, एक मोल में बारह मोल ऑक्सीजन एटम है, तो पॉइंट वन मोल में ट्वेल्व इंटू पॉइंट वन मोल हो गए, that is one point two. Okay, now next आता है बेटा आपके पास, हमें निकालना है calculate number of oxygen atoms. Number of oxygen atom निकाल सकते हो यहाँ पे, number of oxygen atom divided by Avogadro's number, और यहाँ पे मोल आ जाएगा और आपके पास आ जाएगा number of oxygen atoms equals to one point two into N A. यहाँ पे आप लिख दो one point two into six point zero two two into ten raised to power twenty three oxygen atoms. Okay, ठीक है, इस तरीके से हमें चीजों को लिखना है। ठीक है, ये हमने क्या किया, देखो आपको क्या देखना है, आपको प्रोवाइडेड क्या है और पूछा क्या गया है। प्रोवाइडेड क्या है, आपको इस मॉलिक्यूल का मास दिया हुआ था, तो आपके पास मोल्स भी इसी मॉलिक्यूल के निकलेंगे, बट क्या आप इस मॉलिक्यूल के मोल्स की इंफॉर्मेशन से इसके मोल्स की इंफॉर्मेशन नहीं निकाल सकते? निकाल सकते हो। फिर हमने इसकी इंफॉर्मेशन निकाली यूनिटरी मेथड से, और उसके बाद हमने फिर से मोल कॉन्सेप्ट का फॉर्मूला पुट करके हमारे पास number of atoms of number of oxygen atoms इस मॉलिक्यूल्स में कितने होंगे वो आपके पास आ जाएगा। ठीक है, ओके, Now बेटा next question is what mass of H2SO4 contains 80 gram of oxygen. Oxygen की बात कर रहा है, ऑक्सीजन के मास आपको गिवन है, ठीक है, मोलर मास हमें पता है, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास आ जाएंगे, इसके नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे, उससे हम H2SO4 के नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेंगे, फिर उसका मास निकाल लेंगे। तो शुरू करते हैं बेटा, सबसे पहले हम निकालेंगे number of moles of oxygen, ठीक है। उसका क्या होगा, ऑक्सीजन का मास क्या है, मोलर मास 16 है, गिवन मास इज 80, सो ये कट के आ जाएगा 5 मोल्स। क्या आ जाएगा कट के, 5 मोल्स आ जाएगा, 5 moles, right. Given mass divided by molar mass, यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स आए हैं ऑक्सीजन के, ठीक है। अभी हमारे पास, हमें पता है कि एक molecule of, one molecule of H2SO4 में 4 एटम होते हैं ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन के 4 एटम हैं। इसका मतलब एक, सॉरी, चार ऑक्सीजन एटम के पास, चार ऑक्सीजन एटम के पास 1 मॉलिक्यूल ऑफ H2SO4 होगा। अगर चार एच टू, चार ऑक्सीजन एटम है तभी एक मॉलिक्यूल H2SO4 का बन पाएगा। इसका मतलब चार मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम, चार मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम के पास 1 मोल ऑफ H2SO4 होगा। अभी मैंने मॉलिक्यूल को मोल में बदल दिया, एवोगैड्रोस नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया दोनों साइड। इसका मतलब एक मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम के पास 1/4 मोल ऑफ H2SO4 होंगे। दैट मीन्स 5 मोल के पास क्या होगा, 5 मोल के पास होगा 5/4 मोल ऑफ H2SO4। मतलब इसने जो हमें सैंपल प्रोवाइडेड है जिसमें 80 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन है, उसमें 5/4 मोल ऑफ H2SO4 है, ठीक है। ऑक्सीजन की इंफॉर्मेशन से हम H2SO4 के मोल्स तक पहुंच गए हैं। निकालना हमें है what mass of H2SO4, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, number of moles of H2SO4 equals to given mass, ठीक है, जो हमने कैलकुलेट करना है, इसको मास ऑफ H2SO4 लिख लो, डिवाइडेड बाय कितना है, अ, H2SO4 का जितना टोटल मास होगा, तो इसका टोटल मास कितना आ जाएगा, 2 plus 32 plus 64, that will be 4 5 6 7 8, that is 98। Okay, तो ये कितना आ जाएगा, 98 is the molar mass of H2SO4। Okay, 98 क्या आ जाएगा, मोलर मास आ जाएगा H2SO4 का। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते जाओगे उतना इजी लगने लग जाएगा। तो आपके पास क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ मोल्स क्या है आपके पास 5/4, और यहाँ पे मास ऑफ H2SO4 इसको ऊपर जाके मल्टीप्लिकेशन में चला जाएगा और आपके पास ये आ जाएगा मास ऑफ फोर, ठीक है, ओके, इसको आप सॉल्व कर लेना, that will be the mass of H two S O four. यहाँ तक कोई दिक्कत? यहाँ तक कोई दिक्कत? इसको आपने खुद सॉल्व कर लेना, आपका क्या मास आता है। अगर आपको number of particles of H two S O four पूछा होता तो आप क्या करते यहाँ पे, Avogadro's number multiply by number of moles. Number of particles अगर आपसे पूछ लेता, number of molecules of, number of molecules of H two S O four, तो आप क्या लिखते, that will be five by four multiply by Avogadro's number, ठीक है, वो आपके पास आंसर आ जाता, ठीक है। सारा इधर उधर यूनिटरी मेथड और ये फॉर्मूला का ही खेल है। नेक्स्ट आता है बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट एक, एक क्वेश्चन नहीं है, ये एक तरीका है, वे है, अ, कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। तो calculate number of protons, electrons and neutrons, ऐसे भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो बेटा नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स, एक तो आपको याद रखना है प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स हमेशा सेम रहेंगे। अगर किसी आयन पे कोई चार्ज आ रहा है, सपोज कर लो सी ओ थ्री टू नेगेटिव की बात कर रही हूँ, ठीक है, इसमें आपको क्या कैलकुलेट करना है, यहाँ पे अगर आपको कैलकुलेट करना है कि इसमें, अ, चार्ज इज टू नेगेटिव, ठीक है, चार्ज टू नेगेटिव है। यहाँ पे देखो जितने टोटल इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना उसमें से दो इलेक्ट्रॉन लूज हो चुके हैं, इसका क्या मतलब, सॉरी दो इलेक्ट्रॉन्स गेन हो चुके हैं, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन हो चुके हैं। अगर कहीं पे एन ए पॉजिटिव होता तो वहाँ पे हम बोलते कि यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स लूज हो चुके हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को जस्ट आपने ध्यान रखना है, इन चीज़ों के रिलेटेड आपसे एक क्वेश्चन है, that is this question, calculate number of electrons in P O four three negative. इसमें आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करने हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले तो ये देख लेते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट कैसे करने हैं। फॉर एग्जांपल मैंने अभी आपको एग्जांपल दी थी सी ओ थ्री टू नेगेटिव की, ठीक है, सी ओ थ्री टू नेगेटिव की एग्जांपल दी थी। यहाँ पे मैंने आपको क्या बोला, यहाँ पे जब भी कोई चार्ज इलेक्ट्रॉन गेन हो रहा है, लूज हो रहा है, तो सिर्फ वहाँ पे कोई चार्ज आ रहा है तो इलेक्ट्रॉन्स गेन या लूज हो रहे हैं, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स पे कोई इफेक्ट नहीं हो रहा, वो तो बेचारे अंदर बैठे हैं चुपचाप शांत होके, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर मैं प्रोटॉन्स की बात करूँ, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की बात करूँ एंड न्यूट्रॉन्स की बात करूँ, तो पहले आपको ये देखना है कार्बन के पास सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ऑक्सीजन के पास एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। कार्बन के पास सिक्स इलेक्ट्रॉन्स एंड ऑक्सीजन के पास एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो यहाँ पे अगर इलेक्ट्रॉन्स की बात करें, या पहले प्रोटॉन्स की बात करते हैं, कार्बन एट छः प्रोटॉन देगा और यहाँ पे ऑक्सीजन एट प्रोटॉन देगा और इंटू थ्री हो जाएगा, that will be thirty six plus six, that will be around 30, ठीक है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो दो लूज हो चुके हैं, सॉरी दो गेन हो चुके हैं, that means 30 plus 2 electron that will be 32 electron. और न्यूट्रॉन और प्रोटॉन सेम ही है यहाँ पे, तो ये क्या आएगा 30 न्यूट्रॉन्स। तो हमारे पास प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स तो निकल गए। इस तरीके से आपने किसी भी आ, कोई भी आपको आयन दिया हो उसमें आपने इलेक्ट्रॉन्स पता कर लेने। तो यहाँ पे बेटा आपको क्या प्रोवाइडेड है, here it is calculate number of electrons in 19 gram of PO4 3 negative. तो इसका क्या सीधा सा तरीका है, सबसे पहले तो हमें इसका मास गिवन है तो इसके नंबर ऑफ मोल्स निकाल लो। नंबर ऑफ मोल्स क्या आएँगे, number of moles will be 19 divided by PO4 3 negative. PO4 3 negative का आपको यहाँ पे बताना है what is the molar mass, इसका मोलर मास क्या होगा, तो आप इसमें कैलकुलेट कर लेना फॉस्फोरस का मोलर मास, ठीक है, plus that is around 31, ठीक है, ये आएगा 31 और यहाँ पे ऑक्सीजन 4 इंटू सिक्सटीन करके आपके पास अराउंड आ जाएगा आई थिंक 95, ठीक है, क्या आ जाएगा आपका पास अराउंड 95 तक आ जाएगा। तो यहाँ पे इसको लिख देना है this is the molar mass. तो मोलर मास आपने निकाल लिया, ये आपके पास आ गए मोल्स, ये क्या आ गए बेटा आपके पास मोल्स आ गए, ठीक है, ये आपके पास क्या आ गए मोल्स आ गए। सो इसको आप खुद से कैलकुलेट कर लेना, क्या आएगा आपके पास, that will be one by five moles, ठीक है, इतने आपके पास नंबर ऑफ मोल्स आ जाएँगे। Next is number of electrons. अभी मैंने देखो ये तो निकाल दिया हमने, मोल कंसेप्ट लगा लिया, अभी दूसरा कॉन्सेप्ट क्या यहाँ पे लगेगा जिसकी मैं आपको बात कर रही थी। PO4 3 नेगेटिव में आपको इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स यहाँ पे देखने हैं। तो यहाँ पे आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, ठीक है, कितने इलेक्ट्रॉन्स आएँगे, 3 ऐड हो जाएँगे, 47, इसका टोटल करके आपके पास 47 बनेगा, ठीक है, अ, तीन इलेक्ट्रॉन इसमें ऐड हो जाएँगे तो आपके पास ये आ जाएँगे 50 इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, कितने आ जाएँगे 50 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएँगे। इसको आप खुद कैलकुलेट करना और अगर कोई दिक्कत आए तो बताना, ठीक है। जिस तरीके से मैंने CO3 2 नेगेटिव का किया था उसी सेम तरीके से होगा। This will be 47 plus 3 electrons gain हुए हैं, 47, 50 इलेक्ट्रॉन्स, ओके, तो अराउंड 50 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएँगे। तो एक PO4 3 नेगेटिव यूनिट में 50 इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। One molecule of PO4 3 negative has 50 electrons. उसके बाद ये बोल रहा है वन मॉलिक्यूल का मतलब वन मोल में भी कितने होंगे, 50 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स।
तो अगर हम यहाँ पे वन बाय फाइव मोल की बात करें तो उसमें कितने होंगे, fifty by five mole of electrons. तो ये कितना आ जाएगा, टेन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो हमारे पास calculate the number of electrons, अगर आपसे कोई नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछ रहा है, ठीक है, अगर आपसे कोई नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछ रहा है तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, सीधा या तो ऐसे करके into six point zero two two into ten raise to power twenty three, यहाँ पे मोल की जगह आप सीधा ऐसे भी लिख सकते हो टेन एन ए ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, ओके, सो इसमें और कुछ नहीं है, आप किसी भी एक तो आप दो तीन के इलेक्ट्रॉन्स निकाल के मुझे बताना। ठीक है, आपका होमवर्क है कि आपने मेरे को इलेक्ट्रॉन्स निकाल के बताने हैं। S O four two negative के इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं। ठीक है, this is your homework. S O four two negative में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसमें कितने प्रोटॉन्स होते हैं, इसमें कितने न्यूट्रॉन्स होते हैं। जैसे यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉन्स के बारे में पूछा गया है, आपको नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी पूछा जा सकता था, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स भी पूछा जा सकता था, तो उन सभी में आपको यहाँ पे यूनिटरी मेथड लगा देना था। अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स पूछा जाता, आप बोलते थे एक मॉलिक्यूल में 47 प्रोटॉन्स हैं, तो 47 डिवाइडेड बाय 5 करके आपके पास आंसर आ जाता। ठीक है गाइस, सो ऐसे बहुत सारे और क्वेश्चंस हैं जो मैं आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगी। कोई भी प्रॉब्लम हो इस टॉपिक में या कोई भी क्वेश्चन ना समझ में आया हो, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखो। Thank you so much, keep learning, keep smiling.